नमस्कार, आदाब, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है अब्दुल, जो हमारे साथ ईरान और US के बारे में बात करेंगे। दोनों देशों के बीच में तनाव बढ़ गए हैं, ये खास खास तौर से पिछले हफ्ते से बढ़ गए हैं, जब US ने qasim sulemani को मारा। सुलेमानी ईरान के अल कुद्स फोर्सेस के जनरल थे। तो अब इसके बाद ईरान ने जवाब दिया दो US बेसिस पे हमला करके जो कि iraq में थे, और कल शाम को इस हमले के बाद donald trump ने एक स्पीच दिया, अमेरिकी प्रेसिडेंट donald trump ने। तो अब्दुल, सबसे पहले ट्रंप की स्पीच से अगर शुरू करें तो आप स्पीच के बारे में हमें क्या बता सकते हो, उससे हमें क्या पता चल रहा है कि US आगे क्या करने की सोच रहा है?
अगर उनका स्पीच अगर आपने देखा होगा तो मेरे हिसाब से जो उनका अटेम्प्ट है, कोशिश ये है कि जो एस्केलेशन है वो ना हो, क्योंकि उन्होंने कहा कि कैजुअलिटीज़ के बारे में बात की कि कोई कैजुअलिटी नहीं है, हमारे बेसिस पे कोई ख़ास असर नहीं पड़ा है, और इन सब चीज़ों को देखते हुए आ, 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 ये नहीं लगता कि US का जो पावर है, उन्होंने कहा कि मेरे पास जो पावर है, US के पास जो पावर है, उस पावर का इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। मुझे ये लगता है कि अ, अगर आप देखेंगे वॉशिंगटन पोस्ट में आज एक रिपोर्ट भी है कि US को पहले से पता था कि ईरान कुछ स्ट्राइक करने वाला है। तो अ, जो सुलेमानी की जब हत्या की गई, उस सुलेमानी की हत्या के बाद से जो मामला बढ़ा, आगे बढ़ा, तो जो युद्ध की जो रियल संभावनाएं थी, मुझे लगता है उन संभावनाओं को देखते हुए और ख़ास करके जो माहौल है पूरे middle east में और पूरी दुनिया में, मुझे नहीं लगता कि ट्रंप भी इसको पूरी तरीके से फुल फ्लेज्ड वॉर डिक्लेयर करने की स्थिति में हैं। और इन सब चीज़ों को देखते हुए और ईरान की कैपेसिटी को देखते हुए मुझे लगता है कि ट्रंप का जो स्पीच है वो एक अटेम्प्ट है इस चीज़ को जस्टिफाई करने का कि हम आगे इसको और नहीं बढ़ाएंगे।
जी। और हमले की अगर हम बात करें जो ईरान ने करा US के दो बेसिस पर, तो ये एक बेस था, एक एयरपोर्ट था, एक ये बेस था जिससे ड्रोन लॉन्च हुआ था, जिससे जिसने सुलेमानी की हर हत्या की। दूसरा जो एयरपोर्ट है वो एक लॉजिस्टिक सेंटर है US फोर्सेस के लिए जो syria में है। तो ये जो अ, हमला हुआ है उससे क्या डैमेज, क्या नुकसान हुआ है US को, और क्या इससे हो सकता है कि US सोचे भी इस रीजन से निकलने का, iraq से निकलने का?
जो वास्तव में क्या नुकसान हुआ है ग्राउंड पे, इन बेसिस पे, अभी तक के जितने भी मीडिया रिपोर्ट्स हैं उसमें कुछ क्लियर नहीं है। अ, पर एक बात तो साफ है इस अटैक से, चाहे वास्तव में कोई बड़ा नुकसान हुआ हो या ना, सबसे बड़ा चीज़ हुआ है कि जो वहाँ पे जो सोल्जर्स हैं, US सोल्जर्स हैं, उनके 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 अंदर एक भय क्रिएट हुआ उससे।
एक दूसरी चीज़ कि अगर आप देखें कि पिछले कुछ दिनों से जो वहाँ पे लोकल मिलिशियाज हैं, जो इराकी मिलिशिया हैं, जिनके साथ मिलकर US सोल्जर्स अभी तक आईएसआईएस के खिलाफ युद्ध कर रहे थे या लड़ाई कर रहे थे, कोऑर्डिनेट कर रहे थे इराकी फोर्सेस के साथ, उन्होंने साफ-साफ कहा है अपने वार्निंग्स में कि कोई भी इराकी सोल्जर जो है you in basis के आसपास ना रहे, ताकि इसका सीधा-सीधा मतलब यह है कि अगर कल को कोई अटैक हो तो कोई इराकी ना मरे, इराकी का कोई नुकसान ना हो, जो नुकसान हो US सोल्जर्स का हो। तो इस पूरी जो इस पूरा जो डेवलपमेंट है उसको अगर हम देखें तो भले ही कोई फिजिकल डैमेज बहुत बड़ा ना हो, हालाँकि हो भी सकता है 20 से ऊपर मिसाइल दागे गए हैं और ऐसा नहीं हो सकता कि फिजिकल डैमेज, भले कैजुअलिटी ना हो पर कोई फिजिकल डैमेज ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। बट अगर हम उनको मान भी लें, जो US का क्लेम है, जो ट्रंप ने क्लेम किया है कि बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है, अगर हम उसको फेस वैल्यू में मान भी लें तो भी एक चीज़ है कि जो मनोबल है वहाँ के सोल्जर्स, जो US सोल्जर्स हैं, उनका मनोबल एक तरीके से टूट रहा है या टूट चुका है और मेरे हिसाब से वो एक बड़ा डैमेज है फिजिकल डैमेज के मुकाबले।
और US फोर्सेस अभी भी हैं उधर, तो कानूनी तौर पे हम इसको कैसे देखें, क्योंकि इराकी पार्लियामेंट तो ने तो रेजोल्यूशन पास कर दिया है कि फॉरेन ट्रूप्स उन्हें अब नहीं चाहिए वहाँ पे। कानूनी तौर से हम इसे कैसे देखें? और अगर कल को US मना कर देता है कि हम नहीं छोड़ेंगे iraq, हमारी हम अपने ट्रूप्स नहीं हटाएँगे, तो उसका क्या, उससे क्या हो सकता है?
जैसा हम जानते हैं US में जो ट्रुप्स का डिप्लॉयमेंट है, जो सेनाएँ हैं, अमेरिकी सेनाएँ, वो 2003 से हैं। लेकिन 2007 और 8 में एक अग्रीमेंट हुआ था वहाँ के iraq के प्रधानमंत्री मालिकी और जॉर्ज बुश, उस समय जो US के राष्ट्रपति थे, उनके बीच में, जिसके आधार पर 2011 के अंत तक जितने भी अमेरिकी सेनाएँ हैं iraq में उनको वहाँ से विड्रॉ करना था। लगभग सारी सेनाएँ विड्रॉ कर चुकी थी उन 2011 में, लेकिन दोबारा से US सेनाएँ आई 2014 में जब आईएसआईएस का अटैक हुआ और इराकी जो लोकल मिलिशिया है या सेनाएँ हैं वो उनको लगा कि हम बिना US सपोर्ट के आईएसआईएस को डिफीट नहीं कर सकते, तो दोबारा से सेनाएँ आई, नेटो की सेनाएँ आई और US की सेनाएँ आई। तो आ, आ, अगर हम कहें कि लीगल बेसिस क्या है, तो लीगल बेसिस वो अग्रीमेंट है जो 2014 में इंडिविजुअल US और नेटो के नेटो और iraq की सरकार के बीच में हुआ था आईएसआईएस को हटाने के लिए। वो लीगल जो बेस है वो यही कहता है कि ये सेनाएँ जो हैं आईएसआईएस के खिलाफ जो लड़ाई है उसमें iraq की सेनाओं की मदद करेंगे। ठीक है, अगर उसको हम देखें तो आईएसआईएस पिछले साल ऑफिशियली iraq की सरकार ने और US की सरकार ने डिक्लेयर कर दिया कि आईएसआईएस हार चुका है। तो अब जो लीगल बेसिस था, जो रैशनल था इन फोर्सेस के वहाँ पे रुकने का, वो रैशनल तो ख़त्म हो गया। दूसरी दूसरी बात ये कि iraq की जो पार्लियामेंट है, जो वहाँ की सॉवरेन बॉडी है, उस पार्लियामेंट ने ये रेजोल्यूशन पास करके जब सरकार को ये कहा कि आप जो है US के फोर्सेस को वहाँ से हटाने की प्रक्रिया को स्टार्ट कीजिए, तो ऑफ कोर्स वहाँ की सरकार केयर टेकर गवर्नमेंट है, अभी जो गवर्नमेंट है मेहंदी की, अब्दुल मेहंदी की जो सरकार है वो केयर टेकर सरकार है, क्योंकि उन्होंने रिज़ाइन कर दिया था दिसंबर में। लेकिन केयर टेकर सरकार होने के बावजूद भी, चूंकि पार्लियामेंट केयर टेकर नहीं, पार्लियामेंट इलेक्टेड पार्लियामेंट है, जब पार्लियामेंट ने ये कह दिया है कि उनको वहाँ से जाना चाहिए, तो मेरे हिसाब से कोई लीगल बेस नहीं है US फोर्सेस को वहाँ का, वहाँ रहने के। अगर वो ताकत, जैसे ट्रंप ने कहा कि हम वहाँ से नहीं जाएंगे, अगर हम जाएंगे भी तो उन्होंने कहा कि जो हमने बेस क्रिएट किए हैं उस बेस के लिए US की सरकार को हमें पे करना पड़ेगा। तो अगर वो जबरन वहाँ पे रहते हैं, iraq की सरकार की सहमति के बिना अगर वहाँ रहते हैं, तो ये उनकी जो उनका जो स्टेटस होगा, लीगल स्टेटस होगा, वो एक ऑक्यूपाइंग फोर्स का होगा, वो एक एक कह सकते हैं कॉलोनाइजिंग ऑक्यूपाइंग फोर्स होगा, जो कि इंटरनेशनल लॉ में, अंतर्राष्ट्रीय कानून में मैंने के हिसाब से गैर कानूनी है, और वो आ, मेरे हिसाब से यही सिचुएशन होगा।
और ईरान तो चाहता ही है कि वो सिर्फ ये नहीं चाहता कि US फोर्सेस iraq से निकले, ईरान चाहता है कि पूरे रीजन से US फोर्सेस को चले जाना चाहिए। और कईयों का ये भी मानना है कि ईरान सिर्फ इस हमले के बाद शांत नहीं होगा, वो और भी तरीके के जवाब देगा सुलेमानी की जो हत्या की गई है उसका। तो आपको क्या लगता है अब ईरान आगे और क्या कर सकता है?
अगर हम पिछले कुछ दिनों से iraq के लीड सॉरी ईरान के नेताओं का भाषण देखें तो उन्होंने सिर्फ एक ही चीज़ पे एम्फेसाइज किया है। उनके रिवेंज का मतलब जो है, सुलेमानी की जो हत्या हुई है उसका बदला का मतलब ये है कि जितने भी अमेरिकी सेनाएं हैं, न सिर्फ iraq में बल्कि इस पूरे मध्य एशिया में, middle east में, उन सारी सेनाओं को वहाँ से निकालना है। ये उनका एक तरीके से कहिए घोषित लक्ष्य है। तो अब उसको करने के लिए वो क्या करेंगे? तो जो परसों का जो अटैक है, कल का जो अटैक है, मिसाइल अटैक है, वो एक कदम है मेरे हिसाब से ईरान द्वारा कि जो ऑलरेडी जो लोकल मिलिशियाज हैं, जो अगर आज भी देखें, आज का news है कि जो ग्रीन जोन में मिसाइल फायर हुआ है, आ, कौन कर रहा है किसी को नहीं पता, बट मोस्ट प्रोबेबली ये कहा जा रहा है कि जो कताइब हिजबुल्लाह है, जिसको एक तरीके से ईरानी सपोर्ट भी है, उन्होंने ये मिसाइल फायर किया है। तो ये मिसाइल फायर करना, मुक्तदा अल सद्र, और दूसरे जो मिलिशिया के नेता हैं iraq में, उनके द्वारा ये कहना कि iraq की अमेरिकी सेनाओं को यहाँ से जाना चाहिए। आ, आ, और फिर बार बार ईरान के द्वारा ये एम्फेसाइज करना कि उनका मुख्य लक्ष्य ये है कि अमेरिका की सेनाएँ यहाँ से निकलें। तो मेरे हिसाब से ईरान यहाँ रुकेगा नहीं। हो सकता है कि सीधे सीधे हमला करने की जगह पे वो अपने जो भी सहयोगी हैं या उनके जो विचारधारा से सहमति रखने वाले जो लोग हैं उनका इस्तेमाल करके iraq की सरकार के ऊपर नेबर होने के कारण, पड़ोसी होने के कारण एक तरीके से दबाव बना के वो कोशिश करेंगे कि न सिर्फ iraq से बल्कि दूसरी जगहों से भी जितनी बड़ी संख्या में सेनाएँ हो सके अमेरिका की वहाँ से हट जाए। आ, मुझे नहीं लगता कि कुवैत में जो अमेरिकी सेनाएँ हैं या बहरीन में जो अमेरिकी सेनाएँ हैं जो बड़ी बड़ी संख्या में हैं या दूसरे गल्फ़ कंट्रीज़ में मैंने जो सेनाएँ हैं वो हटेंगी इमीडिएट तौर पे, लेकिन कम से कम iraq, syria आ, आ, और iraq और syria में जो सेनाएँ हैं अमेरिका की, उनके हटने उनके ऊपर एम्फेसिस रहेगा, उनके ऊपर जोर रहेगा ईरान के द्वारा कि उनको हटाया जाए।
शुक्रिया अब्दुल आज हमसे बात करने के लिए। आज के लिए इतना ही, देखते रहिए NewsClick.